अगर आप जम्मू कश्मीर यूटी से बिलोंग करते हो तो इस video में आपको दिखाएंगे कि आप जॉब कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करोगे। MGNREGA job card के लिए जो डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी आपका राशन कार्ड और आधार कार्ड। तो video में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आप सबसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video. आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा जन सुगम। जन सुगम सर्च करने के बाद आपके सामने जन सुगम जम्मू कश्मीर का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, तो आपको इसको ओपन कर देना है। Service plus meta data based website open करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है लॉगिन का, तो आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप रीडायरेक्ट हो जाओगे मेरी पहचान की साइट पे, तो आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो तब। तो उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको sign up sign up for मेरी पहचान पे क्लिक करना है। साइन अप फॉर मेरी पहचान पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा और यहाँ पे आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो आपको एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना होगा। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको जब आप अपना नाम डाल दोगे तो आपको यहाँ पे एक आईडी जो है वो सजेस्ट की जाएगी, तो आपको यहाँ पे सजेस्टेड यूज़र आईडी पे क्लिक करना होगा। सजेस्टेड यूज़र आईडी पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपको कुछ टाइम यहाँ पे वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन आएगा, तो उसमें आप कोई भी चूज़ कर सकते हो अपनी यूज़र आईडी के लिए। तो उसके बाद आपको यहाँ पे एक पासवर्ड आपको क्रिएट कर देना है, जिसमें एट कैरेक्टर्स आपका पासवर्ड रहने वाला है, जिसमें आपको एक अपर केस, एक लोअर केस और एक लेटर और एक डिजिट और एक स्पेशल कैरेक्टर रहेगा, तो आप पासवर्ड अपना क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर से लॉगिन पेज पे आ जाना है। लॉगिन पेज पे आने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पे आपको एंटर करना होगा अपना मोबाइल नंबर और आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया वो डालना होगा। उसके बाद आपको Sign-in पे क्लिक करना है। Sign-in पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो आपको वो ओटीपी यहाँ पे फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको Sign-in पे क्लिक करना है।
Sign-in पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे सारी सर्विसेज का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे जेके यूटी सर्विसेज का एक ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पे क्लिक करना है। जेके यूटी सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है सर्विस प्लस जनसुगम का, तो आपको यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेस नो पे क्लिक करना है। एक्सेस नो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ टाइम वेट करना होगा क्योंकि साइट थोड़ा स्लो है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आ रहा है अप्लाई फॉर सर्विसेज का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन आ रहा है व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस, तो आपको इस पे क्लिक करना है। व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद आपके सामने सारे सर्विसेज का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना होगा MGNREGA job card, तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया है सर्विस नेम का, application for issuance of job card under MGNREGA, और डिपार्टमेंट जो है वो डिपार्टमेंट ऑफ पंचायती राज, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। तो आपकी जो यहाँ पे स्टेट है वो सिलेक्ट ऑटोमेटिक आ जाएगी। तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका ब्लॉक होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो पंचायत है वो सिलेक्ट कर देना है। पंचायत सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना जो विलेज है वो सिलेक्ट कर देना है। विलेज सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे name of the head of household का, यहाँ पे जो आपके हेड का हाउस होल्ड नेम है वो एंटर करना होगा। और यहाँ पे आपको एक हेड ऑफ हाउस होल्ड का फोटो जो है वो अपलोड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पेरेंटेज एंटर कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर देना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे फिल कर देनी होगी अपनी डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद यहाँ पे आपको फैमिली आईडी या हाउस नंबर आपको एंटर करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ईमेल आईडी और यहाँ पे आपको कैटेगरी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी बैंक की डिटेल्स एंटर करनी है। यहाँ पे आपको अपना बैंक ब्रांच नेम डालना होगा और बैंक नेम जो भी होगा आपका जेके बैंक और कोई बैंक। तो उसके बाद आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर डालना होगा, जो आपके आधार कार्ड वहाँ पे लिंक्ड होना चाहिए आपके बैंक अकाउंट के साथ, वही यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट नंबर डालना है। अगर लिंक्ड नहीं होगा आधार कार्ड नंबर तो आप अपने बैंक ब्रांच में जाइए, वहाँ से आप अपना आधार कार्ड नंबर लिंक कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने बैंक ब्रांच का आईएफएससी कोड एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको Number of applicants willing to work select करने होंगे कि आपके कितने इस एप्लीकेंट में आप कितने बंदे काम करना चाहते हो, दो बंदे, तीन, चार या पाँच भी एंटर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको फैमिली फोटोग्राफ भी अपलोड करना होगा। तो आपको जितने भी विलिंग के लिए वर्क के लिए एंटर करने होंगे तो वो सब मिलके आपको यहाँ पे एक फ़ोटो ले लेना होगा। तो उसके बाद आपको वो यहाँ पे अपलोड कर देना है फैमिली फोटोग्राफ। तो उसके बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको वेरिफिकेशन एंटर करना होगा। वेरिफिकेशन पे एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ड्राफ्ट रेफरेंस नंबर आ जाएगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डिटेल सारी चेक कर देनी है। अगर आप में कोई गलती की है ऑनलाइन एप्लीकेशन में तो आपको यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना होगा और अपनी डिटेल्स फिर से करेक्ट कर देनी है। अगर ठीक है तो उसके बाद आपको यहाँ पे अटैच एनेक्सर्स पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना राशन कार्ड और आधार कार्ड जो है वो अपलोड करना होगा। तो आपको यहाँ पे एक राशन कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है राशन कार्ड इनर और आउटर बोथ साइड। तो आपको यहाँ पे ये सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आधार कार्ड जो है वो एप्लीकेंट वन का यहाँ पे फ्रंट साइड सिलेक्ट कर देना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे आधार कार्ड एप्लीकेंट वन का जो है वो बैक साइड सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आधार कार्ड एप्लीकेंट टू का यहाँ पे फ्रंट साइड सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आधार कार्ड एप्लीकेंट टू, जितने भी आपने अपने जॉब कार्ड में एप्लीकेंट एंटर करने होंगे उतने के जो है वो आधार कार्ड आपको अपलोड करने होंगे और आपको जो राशन कार्ड है वो फैमिली मेंबर हेड का एक ही अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेंट टू का बैक साइड भी सिलेक्ट कर देना है। बैक साइड सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सेव एंड एग्जर्स पे क्लिक करना है। सेव एंड एग्जर्स पे क्लिक करने के बाद आपके जो डॉक्यूमेंट है वो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएंगे। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपकी जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। और ये थी मेरी आज की video. कैसे लगी video लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म फिल करने में तो आप कमेंट कर देना। तो मिलते हैं एक और नई video में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।